Sattu हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आज हम सीखेंगे घर पर ही sattu और sattu से शरबत कैसे बनाया जाता है, साथ ही जानेंगे इसके बेनिफिट्स। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। sattu दो तरीके से बनता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक cup चना। जो गाबरा नॉर्मली हम घर पे चना यूज़ करते हैं वही मैंने यहाँ पे चना यूज़ किया है। ये एक cup चने को हमें पानी से अच्छे से धो लेना है। धोने से इसके ऊपर की जो धूल मिट्टी होगी वो पूरी निकल जाएगी। अब साफ पानी में इसे हमें कम से कम आधे घंटे के लिए भिगो के रखना है। भीगने से इसका जो छिलका होगा वो लूज हो जाएगा और चना भी अंदर से अच्छा सा फूल जाएगा। 100 ग्राम चने में कम से कम 20 से 25 ग्राम प्रोटीन होता है, जो कि वेजिटेरियन लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो यहाँ पे आधे घंटे के बाद आप देख सकते हैं चने का जो ऊपर का छिलका है बहुत ही लूज हो चुका है। अब इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो पूरा निकाल लेंगे और इसे हमें कढ़ाई में धीमी आंच पे कम से कम 25 से 30 मिनट के लिए भून लेना है। चना हमारा गीला है और इसे भूनने में भी टाइम लगता है। जैसे जैसे ये भूनेगा वैसे वैसे आप देखोगे इसके ऊपर क्रैक्स आएंगे और इसका जो कलर है अच्छा ब्राउन होगा। तो मैं आपको यहाँ से पास में दिखाती हूँ। इसके ऊपर जो क्रैक्स है, अगर इस तरह से क्रैक्स आए तो समझ जाना चना हमारा अच्छे से भून चुका है। गैस को बंद करके इसे प्लेट में निकाल लेना है और इसे अच्छा ठंडा होने देना है। कम से कम आधा घंटा लगेगा चने को ठंडा होने में। कम 10 मिनट तो इसके क्रैकल्स सुनने में ही जाते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं इसके क्रैकल्स सुनने में। तो ठंडे चने को हमें सिंपली ग्राइंड कर लेना है और ये हमारा घर पर ही sattu बनके रेडी हो चुका है। Sattu में प्रोटीन और फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसका हमें एकदम फाइन पाउडर बना लेना है। मैं आपको यहाँ पास में से दिखाती हूँ। तो इस तरह से हमें एकदम फाइन इसका पाउडर बना लेना है। तो अब बनाते हैं दूसरे तरीके से sattu. इस sattu के लिए हमें लेना है 100 ग्राम फुटाने की दाल, जो सिंपली बिना नमक वाली भट्टी में भुनी हुई फुटाने की दाल होती है, जो कि किसी भी किराना शॉप में आराम से मिलेगी, वो हमें यहाँ पे लेनी है। इसके जो ऊपर का डेड स्किन यानी जो छिलका है वो हमें ऊपर ऊपर हल्का हल्का रब करके निकाल लेना है। इसका जो पूरा छिलका है वो हम नहीं निकालेंगे, बस ऊपर ही ऊपर ही जो इजीली निकल जाता है वो पूरा निकाल लेना है। Sattu की जो तासीर है वो ठंडी होती है, इसलिए इसे गर्मियों में पिया जाता है, जो कि शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। रोज़ खाली पेट sattu पीने से शरीर हमारा एकदम हाइड्रेट रहेगा और पेट की या पैरों में जिसको गर्मियों की तकलीफ होती है वो दूर हो जाएगी। Sattu के शरबत रोज़ पीने से पाचन शक्ति में सुधार आता है और एसिडिटी, गैस जैसी समस्या में राहत मिलती है। तो छिलका निकालने के बाद आप देख सकते हैं ये हमारा जो फुटाने की दाल है ये कुछ इस तरह से हो चुकी है। अब इसे भी जैसे पहले हमने ग्राइंड किया था उसी तरह से फाइन इसे ग्राइंड कर लेना है।
पैरों में सूजन हो, एसिडिटी हो, कब्ज़ हो, उसके लिए sattu पीने में बहुत ही फ़ायदेमंद है। वैसे इसके पराठे भी बनाए जाते हैं जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो ये हमारा फुटाने के दाल का भी sattu बनके रेडी हो चुका है। वैसे sattu घर पे बनाना बहुत ही आसान है, बाज़ार में ये महंगा मिलता है, लेकिन घर पे हम बहुत ही आसानी से इसे बना सकते हैं। sattu में प्रोटीन, फाइबर, विटामिन और मिनरल बहुत ही अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। इसका जो शरबत है ये गर्मियों में बहुत ही ठंडक देने वाला होता है। इसे रोज़ खाली पेट ले, वेट लॉस के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। तो शरबत बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो अलग-अलग ग्लासेस लिए हैं। इसमें हम डालेंगे गुड़। गुड़ या तो कद्दूकस करें या इसे सिंपली बारीक करें। और इसी में डालेंगे दो चम्मच sattu का पाउडर। ये जो हमने दो अलग-अलग sattu बनाए थे वही यहाँ पे दो शरबत बना रही हूँ। वैसे दोनों का भी टेस्ट बहुत ही अच्छा रहता है, लेकिन हल्का सा डिफरेंस रहेगा क्योंकि हाँ, एक जो है वो हमने घर पे बनाया था और एक जो है वो भट्टी में भुना हुआ चने का है। इसमें ठंडा मटके का पानी यूज़ करें जो कि पीने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा और इसे मिक्स कर लें। अब जो ये शरबत है इसे गाढ़ा या पतला आप अपने स्वाद अनुसार रख सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो शरबत है मुझे बहुत ही पतला लगा तो मैंने इसमें और दो चम्मच sattu ऐड कर लिया है। गुड़ से बना हुआ sattu का शरबत पीने में बहुत ही टेस्टी है। जिनको वेट लॉस करना है वो लोग इस sattu को ज़रूर पिए। इसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत सारी होती है और इसे खाली पेट पीने से आप देखोगे बहुत देर तक पेट भरा भरा दिखेगा और एनर्जेटिक भी लगेगा। तो इन गर्मियों में घर पर ही sattu और sattu का शरबत बनाएं और गर्मियों के मज़े लें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह से नए-नए वीडियोस के लिए Aarti AtmaRam Recipes को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नए रेसिपी के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।